हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे दोस्तों जिनगिक डोआनी, जो कि Sondh mati की ही दूसरी कहानी है। इससे पहले हमने Sondh mati की पहली कहानी बनाई थी जिसका नाम उबार था। उसे आपने काफ़ी प्यार दिया, इसके लिए धन्यवाद। आइए आज हम Sondh mati की दूसरी कहानी पढ़ते हैं जिसका नाम है जिनगिक डोआनी। जिनगिक डोआनी में दोस्तों हमें प्रोफेसर विनोद कुमार ने एक लड़की की कहानी दिखाई है जिसका नाम है जंगली। जंगली एक बेरोजगार लड़का है दोस्तों। आइए इस कहानी को जानने से पहले हम फिर से रिवाइज कर लेते हैं कि आखिर प्रोफेसर विनोद कुमार कौन है, क्योंकि इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे दोस्तों, तो बार-बार रिवाइज करने से आपको याद हो जाएगा। तो इस कहानी के रचनाकार हैं प्रोफेसर विनोद कुमार, जो कि अध्यापक हैं रांची कॉलेज रांची में, और इनका जन्म हुआ है 1961 में, और इनका जन्म स्थान दारू झुमरा जिला हजारीबाग में है। इनके पिता का नाम था माथुर प्रसाद, और इन्होंने पुस्तक की प्रकाशन Sondh mati की पहली प्रकाशन की थी 1990 में, और द्वितीय प्रकाशन इन्होंने 2017 में की। प्रकाशन इन्होंने जनजातीय भाषा एकेडमिक बिहार झारखंड रांची में की। और इस बुक में 10 कहानियां हैं। आइए हम उन दसों को भी याद कर लेते हैं और इसकी दूसरी कहानी आज हम पढ़ेंगे। तो आइए फिर से रिवाइज करते हैं कि कौन-कौन से 10 कहानियां हैं। यह कहानियां भी आती है दोस्तों क्वेश्चंस में। तो पहली कहानी है उबार, दूसरी कहानी है जिनगिक डोआनी, तीसरी है धुआं धन, चौथी है माई के लोर, पांचवी है औंजवाइल भौजीक बेंडाइल चेंगा, छठा है दू पईला जोदरा, सातवां है ओढ़ दीदा, आठवां है मलकी बहू, और नौवां है दोस्तों भीतर बाहर, और अंतिम कहानी है हूब। इन 10 कहानियों का संग्रह है यह बुक जिसका नाम है दोस्तों Sondh mati। और आज हम दोस्तों इसकी दूसरी कहानी का शुरुआत करेंगे जिसका नाम है जिनगिक डोआनी। तो आइए दोस्तों जिनगी डोआनी की कहानी का शुरुआत करते हैं। इसका सार है दोस्तों, प्रोफेसर विनोद कुमार ई कहानीक एगो पढ़ल लिखल बेरोजगार युवकेक मार्मिक दर्शक वर्ण वर्णन करल हथ। इस कहानी में एक बेरोजगार लड़के की बात बताई गई है कि वो कैसे पढ़ा लिखा और फिर बेरोजगार ही है अभी। युवक कर नाम है जंगली, बड़ी कटो करक बीए पास कर। इस लड़के का नाम है दोस्तों जंगली, और ये बहुत मुश्किलों से बीए पास करता है, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। जखन इंटर पढ़ो हेल तखन एकर बाप सिराय गेल, यानी कि जब ये इंटर पढ़ रहा था दोस्तों, इसके पिताजी मर गए। तकर बाद बादे एकर माई अपन गहना झुरिया बेचेक आर बंधिक रइज के एकरा बीए तक पढ़ाई करेली। इसके बाद इसकी माँ ने, यानी कि जंगली की माँ ने इसे पढ़ाया लिखाया, अपना गहना झुरिया जो भी गहना इसके पास था उसको बेच दिया या फिर गिरवी रखा, पर इसे किसी तरह पढ़ाया लिखाया। एकर बाद नौकरी खातिर हिंदे हुंदे भटके लगल। बीए पास करने के बाद जंगली नौकरी के लिए इधर उधर भटकने लगा। एकर दू गो बड़ भाई हरे रहो हलथ। बड़ भाई कोलवरी बड़ा बाबू हेल आर मंझला प्राइवेट गाड़ी के एजेंट। अब जंगली के दोस्तों दो बड़े भाई हैं। पहला जो सबसे बड़ा भाई है वो कोलवरी में बड़ा बाबू है और जो छोटा भाई है वो प्राइवेट गाड़ी का एजेंट है और ये दोनों जंगली से बड़े हैं। मगर उ दुयो में कोई एकरा तनको मदद नाय करो हल। जंगली के दोनों बड़े भाई में से कोई भी इसकी मदद नहीं करता था। एकर भौजियो सब कोनो मान नाय दे हल। बेगारीक चलते बया नाय कर। यानी जंगली की जो भाभियां थी वो भी इसे वैल्यू नहीं देती थी क्योंकि ये बेरोजगार था। मुंडेक चुइल चरक भे गेल हल। अब जंगली का जो बाल था वो भी सफ़ेद होने लगा। गाँवे गिदरे डहरे एकरा बूढ़ा दादा कहिक चिढ़ावे हल। गांव के जो बदमाश बच्चे होते थे वो जंगली को चिढ़ाते थे, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, और उसे चिढ़ाते थे बूढ़ा दादा कहकर। एक बार एकर माय कहले जे टिसनो पढ़ाओ आर नाय तो कोनो बड़ बिजनेस कर। एक बार बिहारी की माँ उससे कहती है दोस्तों कि तुम या तो ट्यूशन पढ़ाओ या फिर कोई बिजनेस ही कर लो, कुछ तो करो आगे जीवन में। जंगली कह लागल लोन लिए खातिर बड़ी घूस दिए हबे, कमीशनो चाही। अब जंगली अपनी माँ को जवाब देता है कि बिजनेस करने के लिए बहुत सारे पैसे चाहिए, जिसके लिए लोन लेना पड़ेगा और उसके लिए घूस और कमीशन चाहिए जो हमारे पास नहीं है। वोकर माई चुप हल गे। अब उसकी माँ ये सब सुनती है तो चुप हो जाती है, हाँ हमारे पास पैसे नहीं। वोकर अपन छोट बेटाक जंगलीक बड़ी फिकर होबो हल।
ये सब सुनकर जंगली की माँ चुप तो हो जाती है, पर उसे अपने बेटे की काफ़ी फिक्र होती, पर वो कर ही क्या सकती थी, क्योंकि जंगली ने जो जवाब दिया कि बिजनेस करने के लिए पैसा चाहिए, वो पैसा तो उसके पास नहीं था, इसलिए उसकी माँ चुप हो जाती है। बेरोजगारीक दस उ अइसन झेलो हेल जे आपन संगीक अशोक बियाह बिना कोनो गिफ्ट लेले चल गेल। जंगली बेचारा अपने बेरोजगारी का दशा इतना झेल रहा था दोस्तों कि उसका जो दोस्त था अशोक, उसका शादी हो रहा था, पर उसमें वो गिफ्ट लेके नहीं गया। हुओं एकरा बेइज्जती सहल हेल। अशोक के बड़े भाई कहल, जंगली जंगलिये रह गेल, कटसी नाय जानो है। अब अपने दोस्त की शादी में भी उसे बेइज्जती सहनी पड़ी। उसका जो अशोक का बड़ा भाई था वो कहता है कि जंगली जो है वो जंगलिए रह गया, मतलब इसमें जरा सा भी मैनर्स नहीं आए, वो जरा सा भी नहीं जानता कि किसी की शादी में आओ तो कुछ गिफ्ट लाना चाहिए। एकरा एतना चोट लागल जे करिया किरिया खाइल कि आर कोनो संगी साथी घर कहियो नाय जाई। जंगली को वहीं पे बहुत ज़्यादा चोट लगा क्योंकि उसके बड़े भाई ने उसे अपमानित कर दिया था, उसके दोस्त के बड़े भाई ने, और वो कसम खा लेता है कि आज के बाद किसी की भी शादी में नहीं जाऊंगा, ना ही किसी के घर जाऊंगा अपने दोस्त का। हिंदे जंगलीक माई खटिया गइत गेल। उ जंगलीक डाई के कहली जे हरकते सौ गो टका रख। अब जंगली की माँ काफ़ी ज़्यादा बूढ़ी हो गई थी, तो वो अब खटिया धर ली और जंगली को बुलाकर कही कि मेरे पास सौ गो टका है, यानी कि सौ रुपया है, उठा से एगो पान गुमटी खोल लेही, हमें जाय रहल ही जहाँ तोर बाप गेल हतो। जंगली को वो सौ रुपये दे करके वो कहती है इससे पान की गुमटी खोल लेना, मैं अब जा रही हूँ जहाँ तुम्हारे पिताजी गए हैं। इतना कहिक आपन आँख मूंद ले ली। जंगली की माँ ने अब आंख बंद कर ली और उसके पिताजी यानी कि वो मर गई, क्योंकि उसके पिता भी मरे हुए थे और उसकी माँ भी उनके पास चले गई यानी। और कहानी यहीं पे ख़त्म हो जाती है दोस्तों। इसके बाद प्रोफेसर विनोद कुमार कहते हैं, ई रकम एकर में एगो बेरोजगारे जिनगीक सइत देखावल गेल है जे कैसे उ एगो जियत हास बइन जा। प्रोफेसर विनोद कुमार कहते हैं कि इसमें दिखाया गया है कि कैसे एक बेरोजगार की ज़िंदगी नर्क बन जाती है और कैसे वो झेलता है इन सब बातों को और कैसे उसकी ज़िंदगी तबाह हो जाती है। और हम यहीं पे आपसे विदा लेंगे। आपको कैसी लगी मेरी एक्सप्लेनेशन कमेंट सेक्शन में बताएं, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद दोस्तों।